सब्सक्राइब करिए हमारे channel target U P TET C TET को और बेल आइकन को दबाइए।
हेलो दोस्तों, मैं आनंद स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने channel target U P TET CTET में। दोस्तों, यूपी टेट की परीक्षा का पेपर लीक हो गया था, आप सभी को जानकारी है। और अब पेपर कब होगा इसी विषय में यहाँ पे बहुत ही प्रमुख खबर आज निकल के आ रही है, इसी के बारे में हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो पूरी इस खबर को हम लोग देखने वाले हैं कि क्या है यह खबर। तो देखिए, इतने कम समय में इंतजाम करना मुश्किल, जनवरी के अंत तक परीक्षा कराने की तैयारी, एक महीने में नहीं हो सकेगी टीईटी। तो जैसा कि माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी ने बताया था कि एक महीने के अंदर हम परीक्षा कराएंगे, तो उस तैयारी में दोस्तों कहीं ना कहीं वह तैयारी नहीं बन पा रही है। आप पूरा न्यूज देख लीजिए। यहाँ पे देखिए, पेपर लीक के बाद निरस्त शिक्षक पात्रता परीक्षा टीईटी एक महीने में होने के आसार नहीं है। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय को टीईटी कराने में कम से कम दो महीने लगने का अनुमान है। परीक्षा लीक से सरकार की काफी किरकिरी हो चुकी है। ऐसे में सुचिता पूर्वक परीक्षा कराना सबसे बड़ी चुनौती है। दोबारा कोई खतरा मोल नहीं लेना चाहता है। नए सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी को विश्वास पात्र प्रिंटिंग प्रेस चुनने के साथ प्रश्न पत्र सेट करना, मॉडरेशन और छपाई करना, अन्य तैयारी भी करनी पड़ती है। पेपर जल्द छप भी जाए तो केंद्रों तक उसे सुरक्षित पहुंचाना बड़ा काम है। सूत्रों के अनुसार टीईटी जनवरी अंत तक दोबारा हो सकता है। अब यहाँ पे दोस्तों और भी कार्य होते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि अनिल भूषण चतुर्वेदी जी फिर से सचिव बनाए गए हैं परीक्षा नियामक प्राधिकारी के, लेकिन अब चुनौती यहाँ पे ये है इनके लिए कि इनको फिर से एक एजेंसी का, एक प्रिंटिंग प्रेस का चुनाव करना है और उसके उसका इनको टेस्ट लेना है कि यहाँ से सुरक्षित प्रश्न पत्रों को छापा जा सके और सारी व्यवस्था इनको फिर से बनानी है कि प्रश्न पत्र केंद्रों तक सुरक्षित पहुंचे, कहीं ऐसा फिर चांस ना रहे कि पेपर लीक हो। तो यह सारे काम नए सचिव अनिल भूषण चतुर्वेदी जी को करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अनिल भूषण चतुर्वेदी ने संभाला सचिव का काम। परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय के दोबारा सचिव बने अनिल भूषण चतुर्वेदी ने शुक्रवार को काम संभाल लिया है। राज्य शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद लखनऊ में संयुक्त निर्देशक प्रशिक्षण पद से गुरुवार को कार्यमुक्त होकर के वह शाम को प्रयागराज आए। शुक्रवार सुबह कार्यालय पहुंचकर पदभार ग्रहण किया। वहीं रजिस्ट्रार विभागीय परीक्षा पद पर मनोज अहिरवार ने कार्यभार संभाला। उन्नीस सौ पंचानवे बैच के प्रांतीय शिक्षा सेवा के अधिकारी अनिल भूषण चतुर्वेदी जी ने कहा कि परीक्षा सुचिता पूर्ण एवं जल्द कराना मेरा लक्ष्य है। नकल माफियाओं पे तो कार्यवाही चली रही है, यह सब तो आपको पता ही दोस्तों। अब यहाँ पे जो आपके लिए मुख्य खबर है वह कि जैसा कि बोला जा रहा था कि छब्बीस दिसंबर तक आपकी परीक्षा हो सकती है, तो अब उस तिथि में कहीं ना कहीं देरी होगी, क्योंकि सारी व्यवस्थाएं बहुत ही ढंग से फिर से आयोजित करनी है, तो उसमें करने में थोड़ा समय तो चाहिए ही होगा, लेकिन समय ले लें, जैसा कि समय और ले सकते हैं, लेकिन फिर से कोई दिक्कत ना आए आप लोगों को, इस वजह से समय लिया जा रहा है। अब देखिए यहाँ पे कई उपाय और किए जा सकते हैं कि पेपर लीक ना हो, जैसा कि अन्य परीक्षाओं ने भी अपनाया है। पेपर लीक से बचने के लिए ऑनलाइन परीक्षा अपनाई। प्रयागराज पेपर लीक से बचने के लिए कर्मचारी चयन आयोग ने अपनी परीक्षाएं ऑनलाइन कर दी हैं। कंप्यूटर बेस्ड परीक्षा सी बी टी परीक्षा होने से एस एस सी की परीक्षाओं में पेपर लीक की शिकायत कम हुई है। इस बार केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड सी बी एस ई भी पहली बार केंद्रीय शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि सीटेट ऑनलाइन कराने जा रहा है। इससे पहले सीटेट सिर्फ ऑफलाइन होता था। तो जैसा कि यहाँ पे आप दोस्तों देख पा रहे हैं कि सी बी एस ई ने एक नया पैटर्न अपनाया है, ऑनलाइन एग्जाम वह कराने जा रहे हैं सीटेट का। तो इस प्रकार से मुझे लगता है कि यूपी टेट में भी इनको करना चाहिए, इन्हें ऑनलाइन परीक्षा लेनी चाहिए, क्योंकि आप सभी अब ऑनलाइन से इतना आप लोग जागरूक हो चुके हो कि आप लोग ऑनलाइन परीक्षा दे सको। इन सब मुश्किलों को अगर हल करना है, पेपर लीक से बचना है, तो कहीं ना कहीं ऑनलाइन एक रास्ता है। आप लोग अपना ओपिनियन जरूर दीजिएगा, आप लोग जरूर बताइएगा कि आप लोग ऑनलाइन परीक्षा दे सकते हैं या नहीं। ऑनलाइन परीक्षा अगर आप नहीं दे सकते हैं तो क्या दिक्कतें हैं, आप लोग जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि परीक्षाएं ऑनलाइन होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए। इस प्रकार से जो पेपर लीक होने का डर है उसको ऑनलाइन परीक्षा के माध्यम से ही कम किया जा सकता है। तो ऑनलाइन परीक्षा भी आपकी यूपी टेट की हो सकती है। तो कहीं ना कहीं मांग ये भी रखी जा सकती है कि परीक्षाओं को ऑनलाइन कर दिया जाए, आप लोग के समय को बचाया जाए। जो बार बार पेपर लीक होता है इससे आप लोग का समय बर्बाद होता है, आप लोग की मानसिक स्थिति जो है वह डगमगाती है। लेकिन आप लोग को अपनी मानसिक स्थिति बनाए रखना है, अपनी तैयारी को उसी तरीके से बनाए रखना है। आप लोग के लिए चैलेंज दोस्तों यही है, आपको अपनी तैयारी, अगर आपकी तैयारी अच्छी हो गई थी तो आपको उसे कंटिन्यू रखना है, आपको दोहराते रहना है, पढ़ते रहना है, रिवीजन करते रहना है, जिससे आपकी जो तैयारी है वह बनी रहे और अगर आपकी तैयारी नहीं हो पाई थी अट्ठाईस नवंबर तक तो आपके लिए बहुत ही अच्छा समय है, आपको समय मिल गया है, आपको मौका मिला है, आप अपनी तैयारी फिर से आप अपनी तैयारी अच्छी बनाइए, ठीक है। तो इसमें हम लोग आपकी मदद शुरू से करते ही आए हैं। बाल विकास विषय पूरा मैम ने पढ़ा दिया है, संस्कृत विषय पूरा पढ़ा दिया है, पर्यावरण विषय चल रहा है और मैं गणित विषय को शुरू करने जा रहा हूं। तो आप लोग बताइएगा सिलेबस हम लोग डिस्कस करें या फिर हम लोग केवल क्वेश्चन आंसर सॉल्व करें। तो जैसा कि अब जैसा आप लोग बताएंगे, या तो हम लोग सिलेबस डिस्कस करते हुए क्वेश्चन सॉल्व करते हुए चलेंगे या फिर हम लोग केवल और केवल क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए चलेंगे। तो आप लोग मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा कि केवल क्वेश्चन आप लोग मैथ में पढ़ना चाहते हैं या सिलेबस के साथ क्वेश्चन सॉल्व करते हुए आगे बढ़ना चाहते हैं, ठीक है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। अब इस जानकारी को दोस्तों अपने सभी मित्रों में शेयर करिएगा ताकि सभी लोग अवगत हो पाएं कि अभी समय लगेगा यूपीटेट के एग्जाम को आयोजित करने में पीएनपी को। अब दोस्तों इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर आप कर दीजिए, कमेंट करके मुझे बता दीजिए जो भी जानकारी मैंने आपसे पूछा है। और दोस्तों मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके उसके बगल बेल आइकन होगा उस पर जरूर क्लिक कर लीजिएगा। और इस वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आप सभी लोग का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।